पॉइंट में किया है तो हम जो सिलेबस है भगवत गीता का समाने परिचे तो हम क्या समझेंगे कि भगवत गीता का ओरीजिन कहां है उसके राइटर कौन है क्या कितने नमगत स्लोक हैं आप सबको बहुत लोगों को पता होगा फिर से उसको रिवाइज भी कर लेंगे यह कहा से महा भारत के किस परव से लिया गया है फिर योग की परिवास आएं उनकी प्रासंगीता और कारचे तरी इसके बारे में सभी समझेंगे कुछ specific topic जो एक area है जैसे आत्म श्वरूब इस्थित प्रग्जिना जो सांके योग सो दूसरी अधिया से कर्म योग के बारे में तीसरी अधिया से शन्याश्योग और शकाम और शकाम शन्यास ध्यान योग यह सब जो है चटे अधिया से बारे में हम फ्क्री टेल में समझेंगे त्वबिद्विभाग के प्रकार चारतरा की जो इसके बारे में थर्टीन फॉर्टीन यह सब तृगून और प्रकृति की तिन प्रकार की आस्था है न यह उख्शातर के लिए जो हो जानी बहुत इंपोर्टन चाप्टर होगा इसमें बहुत सारी तो अभी देखी यह जो सिलेवस हम देख रहे हैं इससे भी कई सारे बन सकते हैं अभी कोश्चन एक भी बन सकता है कि भक्त की प्रकृति किस अधियाय में है भगवत गीता के किस अधियाय में तो यह हमें समझे स्लेवस को भी थोड़ आच्छी से समझना है जैसे आत्मश्व के बारे में किस अधियाय में है इस्तित्प्रग्न के बारे में किस अधियाय में है तो यह सब हो सकते हैं सादक के भोजन के लिए के बारे में भगवत गीता में किस अधियाय में है फिर मोच सन्यासियोग का अधियाय का नाम नंबर बताई है दैवासुर संपत्विभाग क इन के नमबर अधियाय के नमबर के नमबर और उनके नाम हम सब को याद रखना है जितने दिये हुए हैं ये हमें याद रखना है ओके ये थोड़ा इंग्लिश्ट में है अभी क्वीज करते हैं जस्ट आप सब लोग अपना स्पोर यह मैंने सिर्फ दो साल के जो पिछले हुए हैं उससे लेकर रखते हैं मैंने लिया है और अभी मुझे अभी आप अपना आंसर लीजिए चैट बॉक्स में अब अपने आपको भी कैसे देखूं और इसको कैसे देखूंगे मुझे चालेंग बठाएं हुआ है हुआ है है हुआ है है अब माइट चैट बॉक्स में पता नहीं मुझे दिखेगा नहीं अभी दोनों प्रेजेंटेशन आप अपना स्कूर लिखेगा तो एक कुश्चन है भगवद गीता में योगी स्रिष्ट कहा गया है किसको किसको कहा गया है वाट इस दान्शर क्या अंसर है कि भी वेरी गुड इस नेक्स्ट को समझना है फिर बाद में लोग डिटेल में जाएंगे तो जिन लोगों ने भी आंसर किया है इस क्वेश्चन का अपना स्कूर दो मार्क्स लगा लें सब लोग ऑनेस्ट लिए ना अच्छा फिर दूसरा क्वेशन भगवद गीता के अन प्रश्विक हार क्या क्या है अब यह याद रखेंगे तो उनको बहुत दीजी होगा अंसर यह 17 चाप्टर में है वाद आंसर प्रश्ट कि अ प्रश्ट कि अप्रिया हां वेरी नाइस वारी गुड बहुत बनिया तो जिन लोगों ने सी आंसर किया वो अपना माक्स दो रखेंगे दो माक्स देंगे अपने आपको और जिन्होंने बाकी एवी सी डी किया तो जीरो कर देजिए ना ओके थर्ड देखिए यह आ गया एक स्लोक है जिसका एक छोटा पार्ट है जो योगा की प्रिभाशा के रूप में हमको याद करना है यह किस अधियाल से लिया गया है उसका नमबर श्रोका नमबर आप्शन ए और कुछ उप्शन जीरो किया है वो अपने आपको दो नमबर दें और जिन्होंने ए किया है बी किया है सी किया है जीरो मार्स कर देते हैं या समत्वम योग उच्छते करके ऐसा है 248 में अभी हम पढ़ेंगे इसको जस्ट अभी एक्वीज है विफॉर स्टुनिंग तो कुछ लोग अलरी एक्सपर्ट हैं तो उनको पता है कुछ लोग हम रिवाइस के उनके लिए रिफ्रेशर होगा रिव अभी देखिए ये कुश्चन है जो भगवत गीता से ही है बट अभी कदन कारण इस दोनों के रिफ्र में आया है कुछ इलांसर कौनसा अंसर सभी ऑप्शन सही होगा और और अधर ऑप्शन ए सही है सब लोग समत है क्योवल ए सही है क्यों सिर्फ यह योगी नहीं है वनसे यहां करने ने वाले योगी ऊस्याहीं तो यहीन है दोनों ऑंसर को उन्होंने माना है ठीक है तो जो ए और बी जिनों ने आंसर लिखा है जो अपने आपको दो नंबर दे दें नेक्स्ट यह भी उसी तरव का है एक क्वेश्चन कौन सा सही है ऑप्शन और कोई एक के लावा और किसी का कोई दुसरा मत है एही सही है तो जिन लोगों ने यह आप्शन दिया है वो आपने आपको दो नंबर दे दें अभी भगोत गीता में दुख नाश के लिए जीवन सहली के अंगो के रूप में वर्न किया गया है किसको किसको अंजन किया है कौन सा उप्शन सही है इस दिए और कोई दुसरा आप्शन किसी के पास है कि सिब कुछनों की आंसर कर रहे हैं बागी सब साइलेंट यहां पर कर रहे हैं सब अच्छा आप मैं तो देखी नहीं पार हूँ अगे थीक है तो जिनोंने तो कोई मुझे गाइट करेंगा कैसे दोनों को देख सकें हम नहीं ना प्रेजेंटेशन मोर में नहीं देखता हैंगे, right? नो, सर. सर आप जो वो मैसेज वाला बॉक्स वो है ना, आइकन है, उस पर क्लिक करेंग तो मैं भी दिखेगा. नहीं, नहीं, बद प्रेजेंटेशन मोर में तो दिखी नहीं रहा है, पूरा. जो, ओके, जो जिन्हों ने भी लास्ट ऑप्शन, फोर्थ ऑप्शन दिया है, अपने आपको दो मार्क्स दे दें, वेरी गुड़, अभी देखे, फिर से आया, वगवद गीता के अनुशार सात्वी कहार के गुन हैं, ये उसी सलोका, पिछली बार भी आया था ना, उसी सलो और किसी का कोई मत, माई कॉन करके बोल सकते हैं, नहीं न, वेरी गुड़, तो जीनों ने भी थर्ड टमबर दिया है, अपने आपको दो मार्क्स दे दें, ये देखे, अभी यो है, सही क्रम के विकल्प को चूनिये, ये दुसरे अध्याय का, एक शलुक है, देयाय अगो इश्यान कुंशा, कौन सा सही है इसमें औप्शन, उसका पीच का है, दी, पोर फोर, पोर सर, तर दी होगा, कौन सा, क्या होगा, किसको याद है, वो स्लुक जहां से आया है, किसी को याद है? सर, सेकन अध्याय का शलुक है सरिया, ये याद में आ रहा है सरिया, ये इसके ऊपर दोनों सो लोग को याद रखना है, ये तो विश्यान कुंशा, वाला भी, और उसके आद भी प्रोधा वाला, वेरी नाइस, तो जिनों ने भी फोर्ट आंसर दिया है, वो अपने आपको दो नमबर दे दें, जिनका 123 है, वो अपने को 0 कर दें, और ये starting है न तो जस्त अपने आपको है, ठीक है, अब ये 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 घगो, ये भी एक्ष्लोग है, दूसरे अध्याय का ही, स्थिक प्रग्न के, तो सब लोग एक्सपर्ट हैं फिर भगोत गीटा का शाप्ता प्रहाई करने की जरूति नहीं तो जिन्होंने भी तिसरा ओप्शन चुना है तो वो आपने आपको दो नंबर दे दें ठीक है तो अभी हम इसको कहां गया है कि मैं थोड़ा देखूं चैट बोक्स में कई लोगों ने रिस्पॉंद गया है तो अपने मार्क्स थोड़ा करें कितने साथे कुश्चन थे एट कुश्चन थे ना तो आइटिंग सभी लोगों ने सही आंसर नाइन कोश्चन थे ना तो नाइन इन्टू टू एटीं तो कितने किसको कि एटीं थे एक लिए इसमें कुछ है सुना तभी कभी कुश्चन जो सामने वाला एट किया उसको भी देख की देश्चन थे ना तो कंपर्म होगे कहां सही नहीं होगा ने ने बट वह ऑनेस्टली इसलिए तो ओनेस्टली की जड़ो थी ना यह तो था ही स्टार्टिंग का अप्वाँ है ना इस कि हम एड करेंगे जाप लास्ट में जो प्रिवियर्स और यह सभी सी दो ही साल का मैंने आइड किया पाया हूं के वेरी नाइस सब को आया है अच्छा मेरी को सी सब लोग ऑनेस्ट हैं किसी ने आर्ट रिभी है सुला भी है वेरी गुड तो इसमें आ दुखी नहीं होना है कि मेरे को कम आया ऐसा कुछ नहीं है यह जस्ट स्टार्टिंग का कुई से ठीक है ओके अच्छा बाइडवे एक स्वाल मेरा रिस्क्लेमर है मैं मैं थोड़ा चैननी में ज्यादा रहा हूं तो मेरा कभी-कभी इंग्लिश वर्ट बहुत कोशिश करना हूं बर कभी-कभी आ इतने सालों से वो इंग्लिश में क्लास लेते रहते ना तो अभी हम चलते हैं थोड़ा और डिटेल में इस सब अध्यायों को है ना सिलेवस्ट आमने समझ लिया अभी हम भगोत गीता का तो एक तो समाने पर अच्छा यह दिख रहा है आपको स्क्रीन सबको तो यह थोड़ा हम थोड़ा डिटेल में एक बार फिर से पढ़ लेते हैं कौन से अध्याय में क्या है कुछ सिलेवस से बाहर भी होगा लेकिन उसको हम वेरी क्वीक्ली रंत्रों करते हैं तो सिलेवस्ट का पार्ट है समाने परीचे वह हम पढ़ेंगे भगोत कीता के आध सब जो में सब्जेक्ट है जो मुख्य सब्जेक्ट है जो विसय है उसको अधार्वुत तत्रों के उसके बारे में थोड़ा पढ़ लेते हैं तो पहले अध्याय में तो पता है अरजुन को क्या हुआ विशाद विशाद शोख में पढ़ गया क्यूं अच्छा देखो दु तो जिन लोगों ने तो अरजुन को क्या आया को बता सकता है क्या आया जब वो देखा दोनों आदमी को फाले अध्यायमें अपने गुरू के पास विस में उसने परकट किया अरजुन को क्या आया क्रिटगेटा आई कि अपने लोग हैं जिनोंने हमें मुझे खिलाया है ग्यान दिया है इतना बड़ा किया है हमें उनके साथ लगना है तो उसको क्रिटगेटा के साथ साथ शोख आया क्यूंकि दुखी हुआ कि मुझे अपनों से लगना है लेकिन क्या अंतर है अभी देखो यह जितने महाभारत के जो पात्र हैं वो हमारे अंदर भी हैं आपको पता है जो है वो समझे दुर्योधन है जो धन हमने गलत तरीके से दुख यो धन जो अर्जन किया है वो दुर्योधन का अर्जुन हमारे मन को रिप्रेजेंट करता है तो उसका खैर हम उसमें ज्यादा नहीं जाते हैं अभी हम करते हैं फिर दृतिय अध्याय में सांखे योग का नाम दिया गया है क्यों सांखे को कहते हैं क्यूंकि इसमें प्रकृति और पुरुष शांखिप जो हमारा दर्शन शास्तर है उसमें जो प्रकृति के जो डिफेंट लृत इसकी विंच одной वेशन है कि चैसले उसका लिए प्रकृति यन पुरुष के आत्म ततों के बारे में में आत्मा के बारे में यह न तरृत्म के बाएं यह और सांखियों का आर्थ समझेंगे तो उसमें प्रकृति पुरूष के बारे में क्या है कि तिर्थी अधियाय में कर्म योग और लोक्षंग्रा चतुर्थ अधियाय में अच्छा देखो नाम वियाद रखना है प्रत्रम अधियाय को अर्जुन विशादियो सांखेयो यह सब कुश्चन बनेंगे इस अधियाय का नाम अभी से नाम अभी से नाम है अभी देखें के लिए त्यार रहेगा इन रखेंगे तो हर अधियाय का नाम अभी से से नोट बनाते लज़ेगे जिनको अलुरीं पता है वो तो ही और देखेंगे अफिर शर्थ्य अधियाय को आत्म शेयम यूग उसमें क्या है योग्रूर्शाधा कौन कि सको कहते है योग के लिए उप्यूक्स्थान क्या है यह कही सभी टेक्स्ट में अभी अभी गरण श अभियाश और वैराज्य। कौन से हमारी जो सास्त्रे हैं जिसमें उसमें भी वर्णन किया गया है? अउसमें क्या है? चित व्रित्यों का नीरोद का उपाय बताया गया है? अभियास वैराज्य। प्रितियों की जो पांच प्रितिया हैं उनके जिरूद का यहां पे छट्रिया दिया में मन की निग्रह के लिए अर्जुने पुछा कि भगवान कृष्ण से कि यह जो आपने बिदी बताए अभी तक वह हमारे बसकी बात नहीं है यह हवा की तरह जुसकर है उनको कंट्रोल करना हवा को कंट्रोल कर सकते हैं क्या हम लेकिन फिर भगवान कृष्ण नहीं जवाब दिया कि अशन्श हो महाबाहू अशन्श हो महाबाहू येस और राइट आप सही हो लेकिन अभ्यास से इन तू कौन कि यह वैरागें चाल इसमें बहुत ही सिक्रेट जो रहस्य के बारे में बताया है अच्छा कोई बता सकता है जो लाइसी जो लाइफ क्या बोलते हैं इंसुरेंस ना लाइफ लाइसी लाइसी लाइस लाइज लाइस लाइस किस अधिया से लिया गया है जीवन के बारे में जो स्लोक है उससे लिया गया है उसका लाइस पार अच्छा दश्यम अधिया भगवान की विभूतियों के बारे में है एक आदश में विराट रूप का दर्शन है यहां तक ग्यारह में अध्यात तक अर्जुन को कृष्ण की विशाल था मनलब उनकी भगवान होने पर थोड़ा डाउट था आप देखोगे कि हरा दियाय क्या जो पहला कोशन है वह बार-बार वह अर्जुन फ्रस्ट्रेट होते जा रहा है मलब बुस्से में कभी बोलते हो यह करो कभी करमयों करो कभी द्यान योग करो कभी ज्यान योग में जाओ लेकिन करूं तो क्या एक चीज़ बताओ जब विराठ रूप के दर्सन के बाद वाव मतलब वह अलग सा आपके जो अर्जुन के क्वेश्चन है जो प्रस्न पूछ रहे हैं वह अलग लेवल पे जाता है जाता है ना तो भक्त सब्सक्राइब सेत्रीं के बारे में चतूर्थाम अद्याय में 14 में अध्याय में संसार्व कि बारे में बहुत थी सुन्दत पूर्शौत्व्टम योग्यार जिसमें पूपल प्रिच की जड़ें ऊपर की तरफ और जो तन्हा है जो उसकी डालियां है वो नीचे की तरफ से बढ़ा संदर्सा और वान क्रिष्न के तो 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 ने देवाशुर संपत विभागी योग है देवी संपता क्या आई शुरी संपता क्या है तुमें सतरह में अध्याय में स्रधाथ अच्छलिए यहां फिर थोड़ा प्रिंटिंग स्टेक है च्छद्या ने श्रधा पूरा सन्यास इसमें क्या है मामेकम शर्णम ब्रज मतलब पूरा सरेंडर कर दो कर्मों के सिधान के पूरा त्रिविद गुद्धी कितने तीन तरह के करता कौन है ज्यान क्या है इसके बारे में कोई स्वाल किसी के मन में सब्सक्राइब करेंगे अब जो सिलेबस के इसाथ से परेंगे क्यूंकि अभी समय भी कम है ना फेवरी में मार्च कभ एक्जाम आने वाला है मार्च में फेवरी में मार्च में पर फेवरी के लास्ट में हो जागा या फिर मार्च के स्टार्टिंग में तो हम लोग जल्दे जल्दे थोड़ा इसको क्विक रंख करेंगे ठीक है अब ही चलते हैं पहला जो सिलेबस का पाथा भगवत कीठा के समानने परिच्छे तो आज तक आज हम यहां पे वेरी पर लेते हैं तो दिख रहा है यह एक विस्म पर भगवत कीठा में कितने पर में अठारा अध्याय है और पूरी जो महाभारत की लराई हुई थी वह भी कितने दिन में हुई थी अठारा दिन में हुई थी है ना अच्छा तो यह हमें याद रहता है अभी तक तो ऐसा कोई कोशन मैंने नहीं देखा बट विश्म परभ से लिया गया है और विश्म परभ के तेईसमी से चालिसमें अध्यायत का यह भगवत गीता का वर्ण है यह याद रहेगा सबको और अठारा ध्याय महाभारत में जिसको परभ से नाम से जाना जाता है और एक हर पर में जो जो जी जैसे भिश्म पितामा जिस पर में हैं जो उनका प्रमुकता है वो उनका नाम उसको नाम से दिया गया है बगवत गीता के अठारा ध्याय है हमने पढ़ा तोटकुल 700 स्लोक से हैं 700 स्लोक से हमें यह याद रखने है कुछ कोई बोलते हैं 745 तो जैसे भगवान अवाच्चा तो उसको भी काउंट करें तो यह आता है बट हमें एकर में एक्राम के लिए 700 स्लोक याद रखने कितने टोटल स्लोक है 700 700 इसमें बहुत सारे अलंकार है 14 अलंकारों में रूपा कुपमा सब हैं और चंद जो हैं वो मेंली दो तरह के चंद मैंने परें आधी चार चंद हैं अब इसके बार में ज्यादा मुझे मत पूछना आप ज्यादा गूगल कर ले ना अनुस्टूप में बेसिकली आठ चार-चार का चंद है ना हो समझेंगे चार-चार आठ मिलब टोटल सुलह जैसे बोलें और इसके बार में मुझे ज्यादा अब एक और बहुत ही इंपॉर्टेंट है प्रस्थान तरह में तीन तीन ग्रंद जो हैं उसको हम मिलके प्रस्थान तरह कहते हैं जिसमें भगवत नीटा एक है उसको स्मृति प्रस्थान उपनिशत को कौन सा प्रधान करते हैं प्रस्थान करते हैं सुरूति सुरूति वेरी नाइस तो सुनी हुई है और भागवत-गीता स्मृति पे है याद से ब्रह्मशुत्र को कौन सा बोलते हैं प्रस्थान वेदानतस नियाय प्रस्थान नियाय प अब्जेक्ट है भगवद गीता प्रस्थां तरही का एक अंग है यह हमें जान भगवद गीता को ब्रहंबिद्या भी कहते हैं प्रस्थान ने आये थिक आप आपको यह साइद प्रस्थान तरही के बारे में पढ़ना यह बगवद गीता किया है उपनिश्दों का साड है समरी सरांस है तो बहुत सारे जो हैं वो किसी न किसी उपनिश्था सी में आते आएं हैं बगवद गीता के जो रचाइता हैं वो कौन है महारशी वेट व्यास वह महाभारत के ही हैं तो बगवद देश दिया और अठारा दिन चलाएं कोई सवाल कोई प्रस्ण मन में तो इसमें इंपॉर्टेंट हमारा जो बहुत ही महत्तुपून जो है वो क्या याद करना है यह विस्म पर्व से लिया गया है तेश्में से चालीस में अध्याय का एक बाट हो गया अठारा अध्याय के नाम आप याद रखें तो बहुत अच्छा और नहीं तो जो सिलेवस में हैं उसके तो आपको जितने नंबर दिए गए है वो तो आपको अध्याय के नाम याद रखने ही रखने हैं कितने सलोक है यह बहुत है प्रस्थान तरही का पाथ है इस निश्टी प्रस्थान है और वेद्व्यास के रच्षाइटा है और बाकी तो पता ही है कि फिर महाभारत की जो पर्व हैं उनके नाम यहां पर दिये गए हैं आपको जब आप महाभारत पढ़ेंगे तो उसमें भी आप फिर से याज करेंगे तो देखें विस्म पर जो है वो चट्रिया जाए दिया गया है राइट चट्रिया पर्व में से लिए यह बड़ा वह है भागोद गीता में अध्याय बोलते हैं बट महाभारत की जो चाप्टर हैं वो पर्व के नम से जाते हैं पतंजली योग शुत्र में क्या बोलते हैं इसको अध्याय को चाप बाद यह सब इस आपको थोड़ा सा और हट प्रद्यपिका में पुगदेश पुगदेश यहां से फिर से लुबढ़ फखोद की ता कि अध्याय दिए गया Carib है य हमें बहुत ही इंपोर्टन है सांक्य योग दुसरा कर्म योग तीसर अध्या वह ज्यान कर्म-सन्यास योग कभी कभी Lost के नोजेगी है तो यरी अदियान रखना है अभी अकिसका अध्या मृज तो कभी समें भी तो कुछ कुछ कभी कभी यह भी आ सकता है आम नौट शूर जदी आपने अहां जब वो योगा सर्टिफिकेशन बोर्ड का आप जदी ग्याम दे रहे हैं तो उसमें तो जरूर पूछे जाता है कि कौन से अध्या है कि कितने श्लोप के संख्या कितनी है है ना जैसे सांख्य योग में दुसरे दैकी 72 है और कौन सा सबसे पराह है मोश्षन्यास योग अब जैसे इसको याद करने का दुसरा 72 72 मतलब 78 है I think मोश्षन्यास योग का राइट 188 सबसे इजी कौन सबसे कम किसमें है तो कितने हैं 2020 तो यह ऐसे कुछ-कुछ आप एक बात आई डून अभी तक तो मैंने किसी ने देखा है क्या प्रिवेस के कुश्चन की नंबर स्लोक संख्य कितने स्लोक के नंबर है अभी तक तो नहीं है मैंने नहीं देखा भी जद दो साल के इसमें बट आ भी सकता है तो इसको भी याद रखना है तो आप एक नोट बनाए जिसमें अध्याय के नाम उसके आगे स्लोक की संख्या कितनी है साथ में परव के नाम भी कर सकते है ना क्योंकि वह भी वह सकते है कि इस सब्सक्राइए की ना भी सकते हैं ना भगोध कीता दो प्लटल एक पर्ट है ना विसम पर से उसकितम यह मत्लब जो है उपर जोनें ना पर्सक्राइost तो आप जब पढ़ेंगे तो उसमें आएगा तो लेकिन उतना याद रखने कि विस्म परक से लिया गया है और यह अध्याओं कि नाम भगवत गीटा की सिलेबस के इसाब से इतना याद रखने महाभारत की बूख अलग से आती है कोई सर मैं भागवत गीता में ही सोच रही थी महाभारत को भागवत गीता में ही जैसे महाभारत हुआ है जैसे जब हम पढ़ते हैं तो उसमें सारा आता है ना जो बुक आती है उसमें महाभारत कहां लिखा रहता है आप बोल रहे ना कि एक बगवत गीता वाली बुक अलग से आती है ओं अलग से आती है आप गीता परेस्में जाएंगे तो देखेंगे उनका भाग वन भाग तू दो दो बाग में मोटे मोटे बहुत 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 सब्सक्राइब तो अब हमारे पास दस मिनट समय है अब आज यहीं पर रूपते हैं और कुशन आंसर कर लें कि कि कर लें थोड़ा सब को यादि तो सिंपल सा अभी तो है अभी तक तो तो अभी मैं किसी को कोई मन में सवाल है तो पूछ लीजे फिन इट उसके बाद चलते हैं सब्सक्राइब तो अभी तो जन्रल इंट्रोड़क्शियन आभी प्रॉब्लम्स आएंगे आगे अगे इसे क्या-क्या क्या क्वेशन बन सकते हैं देखते हैं तो अभी तो इसको प्रेजन करेंगे क्या अभी यह जो पीडियर यह शेयर करेंगे क्या आँ श्यर्व और उसके इंतजार में मतल यह थोड़ा-थोड़ा नोट आप बनाते रहीं आप्ट कर लेते हैं तो पहला कुश्चन जिसका नाम बोलूं वह हम वह मुझे माइक आउन करके बताएंगे बाकि लोग माइक को आफिर रखेंगे चाट बॉक्स करेंगे अच्छा इसको मैं हाट रहा लेता हूं ऑके कि ज्ञान कर्म शन्याश योग क्या अध्याय का नंबर बताएंगे कि वाव ओके विष्णु मारान जी आप माई कौन करके बताएंगे पासर आँग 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 मैंने क्या पूछा ज्यान कर्म शन्याश योग कर्म शन्याश योग मैंने बताया भी ता आपको कि देखो यहां पर जो सकता है बहुत लोग ने बहुत ही सुन्दर आंसर दिया यह चौथा दिया है पांचवा नहीं है पांचवा क्या है ज्यान कर्म शन्याश यह तो चौथा यहीं मैंने जब आपका अध्याय के नाम बता रहा था तो यह मैंने आपको हाइलाइट किया था यह रखेंगे है ना ऑक्के गून त्रय विवाग युग का अध्याय नंबर बताई है ना मनिश्या याज्यु जीए मनिश्या जी आप माइक अन्वाग युग नाम, मेरे हाथ से वो यह तकर ये अब यह बताएए प्रस्थान त्रही में प्रस्थान त्रही में भगवत गीटा को कौन सब किस प्रस्थान से जाना जाता है अब लोग अचहा स्रीटी स्रीटी पुष्पलाटाजी पुष्पलाटाजी अधी यह था टूंद जिएटि इख एग्रिव इचिए उडेश्थान त्रह्म रोगवत बोलग ने कितने वगवद्गीता में कितने श्लोक हैं सभी लोग का सही आंसर यह तो बहुत इजी कोशन था गुट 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 हो गया हो गया समझ गया तो और क्या सवाल बन सकता है भगवद्गीता किस पर माँ भारत के किस परप से लिया गया है अच्छा यह तो बहले ही अब आगे हैं वह सुपर गुट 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 कि मैंने बोला नहीं कि सवाल आंसर ने किस पर्व के नाम बताने हैं चठा तो पर है ओके अच्छा आठारा किसने अंसर दिया देखें अरे चला गया उपर कि यह उपर किसे जाएं भाई जिन्होंने अठारा हुआ अठारा ध्याय है अच्छा ओके इंट अ अरुना जी तो इसके साथ और हम आ जाते हैं स्रधा त्रेविभाग योग का अध्याय का नंबर बताईए पर इसल जाना सुधात रहे मनीशा जी माइक कोन कर बताई है जो अहार का है सथ्रिगुणा त्रिगुणाए राजसिख तामसिख वह कौंसा है वह कौंसा दिया है वह 17 नहीं इस लोग के याद आम बतरसम पुरुष्य परिशितन चेट तीनों दिये है आहर का वरना लिए देखिए चौदावें अध्याय से तीनों गुन के बारे में चल जा है बट गुन जो तीनों गुन के बारे में जो थै वो चौदावें अध्याय में यह जो है स्रधा चेट रे विभागयों सट्रह में अध्याय का नाम क्या है चौद्धा रे विभागयों सद्हात रे देभागयों कुष्पलता जी आपने क्या आनसर दिया ती बेखा रिज को इसको डेवाशूर संपत विभागयों का देघा है रिचा जी ने भी सो लहवा बताया है रीच जी माई कौन करके बताईए गलती से हुआ समझ में आया कौन सा दिया है स्रधात गलती से टाइप हो गया था अच्छा ठीक है कोई बाद तो स्रधात रहे विभाग योग फिर से एक बार हम पढ़ लेते हैं पहले अध्याय को क्या बोलते हैं अर्जुन अर्जुन विशाद् सांख्य योग इसरा दिया है कर्म योग चोथा ज्यान कर्म सन्यास पाच्वा कर्म सन्यास योग कर्म सन्यास योग अच्छा जो लोग सब लोग एक ही आद में नहीं बोले सब लोग को मोका देते हैं तो हाँ पाच्वे पाच्वाथ हो गया ना हाँ छट्था छट्था दि पुष्पा जी बताइए आत्मे अध्याय को अक्षब्रह्मयोग रचना जी बताइए नौ में अध्याय को अ कि राज जिद्या राज गोग रीचा जी बताइए दसमें अध्याय को विवूतियोग वेरे नाइस ग्यारहमाद याय साथ भीक जी बताइए विश्वदर्शन वेश्वदर्शनि वेश्रूप दर्शनि यो वेश्रूप दर्शनियोग शालनी जी बताएए बहुत तियों इस शीवांकी शीवांकी जी शीवांकी जी बताइए तेरा में को शीवांकी डी वतनोटि मां अब्रस्टैमी जुड़ अह ότι और श्यत्र सुएंध व्योग वॉगई। सब्सक्राइब करके शिवा शुब्रा जी बताइए शुब्रा जी बताइए अठा कौन सा अध्याय में थे हम लोग चौधा में क्यों 14 14 चप्टर को क्या बोलते हैं कि शुब्रा जी बताइए माई कौन करके शुब्रा ना शुब्रा जी न आप है कि श्वेटा जी बताइए कि कहां पाइब होगे सब लोग है कि सुनीती जी कि सर्गुरत्र विभा क्यों यह लोग कहां है स्वेटा जी शुम्रा जी एक मिनाटा रख और लुक्त है कि शुब्रा जुब्रा में अधियाए को अच्छा विधा पी शुब्रया देवा सुं-ध्वथ रहे सबको याद हो गया और जिनको नहीं याद है फिर से एक बार आप लिख लिएगा और लिखे याद कर जेगा है ना शुलोग के साथ नंबर अब शुलोग के साथ अच्छा चले कल से हम लोग बैठेंगे तो सब के पास भागोद गीता की कोई भी बुक साथ में रखेंगे अच्छी है तो अभी हम विश्राम करते हैं विश्राम देते हैं आज के क्लास को किसी के मन में कोई सवाल तो नहीं है अभी फिलाल तो यह वो जो इंट्रोड़क्टरी वाला था दो यह दि वह आप अभी दिखा दें तो मैं देख दूनी तो वो रह जाएका मेरा या फिर कल दिखा दीजेगा फिर से कल हम रिवाइज कर लें कल संदे है कल नहीं होगा मंदे को होगा फिर से हम लोग एक बार रंट्रू कर करना चाहता है क्लोजिंग प्रेयर जाएंगे त्यार हो जाएंगे अमर गर्दन सीडी करके बैठेंगे दोनों आखी सहस्ता है से बन आतों पर कोई भी एक ध्यान आत्मक मुद्रा लेंगे लंबा गहरा स्वांस लेंगे स्वांस पूरी तरीके से बाहर उना एक लंबा गहरा स्वांस लेंगे दिर्ख ओम का उचारन करेंगे मेरे साथ साथ सभी सांतिपात करेंगे ओम पूर्णमदह पूर्णमिदं पूर्णात पूर्णमुदच्यते पूर्णश्य पूर्णमादाय पूर्णमेवावशिष्यते ओम शान्ति हैं शान्ति हैं मन्त्रों के सकरातमा प्रभा को अनुभाव करेंगे दोनों हाथों पर घर्शन करेंगे पलकों पर लगाएंगे और धीर इसे आप खोड़ेंगे आशा करता हूँ कि हम लोग आज का आज का सेशन सबके लिए मजदगार होगा होगा सबको समझ में आया और फिर से हम रिवाइज करेंगे अरिवाम सर्च वेरी मलते हैं मनिकूः हर्याम सर्च थेंक वेरी मैश सेर थानि देजा आज करेंगे करेंदों अरिवाम सर्च थेंक वेरी मश स्वारा थ्री थेंक यू